Hello friends, welcome to EmpiarTech. इस वीडियो में हम Windows Server 2016 में Mirrored Volume क्रिएट करना सीखेंगे। Mirrored Volume क्रिएट करने के लिए आपके पास दो डायनामिक डिस्क का होना जरूरी है। Mirrored Volume के नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि ये डायनामिक वॉल्यूम करता क्या होगा। जो भी डेटा Mirrored Volume में स्टोर होगा वो डेटा की दोनों हार्ड डिस्क में सेम कॉपी स्टोर होगी, जिससे अगर एक हार्ड डिस्क करप्ट या डैमेज होती है तो भी आपको आपका सारा डेटा वापस मिल सके। जैसे स्लाइड में आप देख रहे हैं कि RAID-1 कोई भी डेटा स्ट्राइप या पैरिटी प्रोवाइड नहीं करता है। RAID-1 के अंदर जो एक हार्ड ड्राइव पे ब्लॉक क्रिएट होता है वो सेम ब्लॉक की कॉपी जो दूसरी हार्ड डिस्क है वहां पर स्टोर होती है। मान लीजिए कि Mirrored Volume क्रिएट करने के लिए हमने दो हार्ड डिस्क का यूज किया है, डिस्क 1 और डिस्क 2। तो जब आप पहला ब्लॉक ए राइट कर रहे हैं डिस्क 1 पे, एट द सेम टाइम वही ब्लॉक की एक कॉपी जो आपकी दूसरी हार्ड डिस्क है डिस्क 2 वहां पर राइट की जाएगी। इसी तरह जैसे आप ब्लॉक बी डिस्क 1 पे राइट करते हो और द सेम टाइम पे वो ब्लॉक बी डिस्क 2 पे भी राइट होगा। यानी कि जो भी डेटा आप डिस्क 1 पे स्टोर करते हो उसकी सेम एग्जैक्ट कॉपी डिस्क 2 पे भी स्टोर हो रही है। जो Mirrored Volume है वो फॉल्ट टॉलरेंस भी प्रोवाइड करता है, क्योंकि जो आपने डेटा डिस्क 1 पे स्टोर किया है उसकी सेम कॉपी आपके पास डिस्क 2 में अवेलेबल है। यानी कि इनमें से अगर कोई भी डिस्क डैमेज या करप्ट होती है तो आपका जो डेटा है वो दूसरी डिस्क पे एज इट इज अवेलेबल है। लेकिन Mirrored Volume में जो आपका डिस्क का आईओ परफॉर्मेंस है वो डाउन हो जाता है। उसका रीजन ये है कि आपको जो डेटा है उसे दोनों हार्ड डिस्क पे at the same time write करना होता है, इसलिए जो डिस्क आईओ परफॉर्मेंस है वो थोड़ा डाउन होता है। सो चलते हैं हमारे Windows Server 2016 कंप्यूटर पे, जहां पर मैंने ऑलरेडी पहले से दो हार्ड डिस्क अटैच की हुई है और वहां पर हम एक Mirrored Volume क्रिएट करना चाहते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ DISK MANAGEMENT SNAP-IN और उसके लिए मैं राइट क्लिक करता हूँ स्टार्ट बटन पे, यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ DISK MANAGEMENT SNAP-IN। DISK MANAGEMENT SNAP-IN पे जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास डिस्क 1 और डिस्क 2 अवेलेबल है, जो दोनों की साइज है वो है हंड्रेड जी बी और डिस्क टाइप यहाँ पर दिखा रहा है बेसिक। इसे हम कन्वर्ट कर लेते हैं डायनामिक डिस्क के अंदर। सिलेक्ट कर लेता हूँ डिस्क 2 और क्लिक करता हूँ ओके बटन पे। अगर आप बेसिक डिस्क के अंदर ही राइट क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं Mirrored Volume, तो जब आप Mirrored Volume क्रिएट करने के लिए फिनिश पे क्लिक करेंगे तब ऑटोमेटिकली जो डिस्क टाइप है वो बेसिक टू डायनामिक कन्वर्ट हो जाएगा। बट हम पहले से ही यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं कि हम जो डिस्क का टाइप यहाँ पर हम डायनामिक यूज करना चाहते हैं। राइट क्लिक करता हूँ अनअलोकेटेड स्पेस में और यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ न्यू Mirrored Volume. क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब यहाँ पर जो हमारा डिस्क 1 है वो सिलेक्टेड है पहले से।
और मैं यहाँ से साइज दे देता हूँ 1000 MB, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि जो Mirrored Volume हम क्रिएट कर रहे हैं वो क्विकली क्रिएट हो जाए। अगर आप फुल साइज लेते हो तो Mirrored Volume क्रिएट करने के बाद जो रीसिंकिंग प्रोसेस होगी वो थोड़ा टाइम कंज्यूम करेगी। सो, पहले से ही हम यहाँ पर 1000 MB size specify कर देते हैं जिससे Mirrored Volume क्विकली इस डेमोन्स्ट्रेशन के लिए क्रिएट हो जाए। अब मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ डिस्क 2, उसे भी ऐड कर देता हूँ। और जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि डिस्क 2 में से भी सेम साइज सिलेक्ट हुई है, क्योंकि जो साइज का Volume क्रिएट कर रहे हैं वो स्पेस दोनों हार्ड डिस्क से सेम साइज ही ऑक्यूपाई होगी। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब यहाँ पर ड्राइव लेटर में सिलेक्ट कर लेता हूँ एम और क्लिक करता हूँ नेक्स्ट पे। सिलेक्ट कर लेते हैं परफॉर्म अ क्विक फॉर्मेट, उसके बाद मैं क्लिक करता हूँ नेक्स्ट पे और अब मैं क्लिक करने के लिए जा रहा हूँ फिनिश पे। ओके, सो जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं जो Mirrored Volume है वो सक्सेसफुली यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब मैं इस Volume को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर इसके अंदर मैं एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ जिसे हम नाम दे देते हैं Mirrored। इसके अंदर मैं कुछ कंटेंट टाइप कर देता हूँ। This is a simple file, can you read it? Save कर लेते हैं इसे। ओके, सो टेस्टिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर जो Mirrored Volume है उसके अंदर एक सिंपल फाइल क्रिएट कर दी है। अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और टेस्टिंग पर्पस के लिए जो डिस्क 2 है उसका टाइप यहाँ पर देख रहे हैं ऑनलाइन है, सेम डिस्क 1 भी ऑनलाइन है। सो जो डिस्क 1 है उसे हम यहाँ पर टेम्पररी सिलेक्ट कर लेते हैं ऑफलाइन, क्योंकि हम ये चेक करना चाहते हैं कि क्या जो Mirrored Volume हमने क्रिएट किया था उनमें से अगर कोई एक डिस्क अवेलेबल ना हो, यानी कि करप्ट या डैमेज हो गई है, तो क्या हम दूसरी डिस्क में जो डेटा की कॉपी स्टोर है उसे एक्सेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। सो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ ऑफलाइन। ओके, अब हमें यहाँ पर बता रहा है फेल रिडंडेंसी, क्योंकि जो डिस्क है वो करंटली अनअवेलेबल है, इसलिए हमें यहाँ पर बता रहा है मिसिंग डायनामिक डिस्क। ओपन कर लेते हैं फाइल एक्सप्लोरर और जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं जो Volume है वो अभी भी दिस पीसी के अंडर में दिखा रहा है। इसे डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ और जो टेक्स्ट फाइल है वो भी हमें यहाँ पर मिल रही है, इसे भी मैं डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो कंटेंट हमने उस फाइल के अंदर टाइप किया था वो कंटेंट हमें अभी भी मिल रहा है, यानी कि अगर आपकी कोई एक डिस्क करप्ट या डैमेज हो जाती है फिर भी जो डेटा है वो आपको वापस मिल जाएगा। सो इस तरह से हम Windows Server 2016 के अंदर Mirrored Volume क्रिएट कर सकते हैं और उसे मैनेज कर सकते हैं।